हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और पेडलर मीडियो पर आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे डेली कार अंटरफियो सब 13 ओक्टोबर 2020 तो जल्दी से सेशन को जॉइन कर लीजे, वीडियो को लाइक कर दीजे, शेर कर दीजे और हमारे चनल पेडलर मीडियो को सब्सक्राइब करें, पहल आइकन को प्रेस करें नोटिफिकेशन के लिए और जो बच्चे से से सी सी एचसल का जो एक्जाम दे रहे हैं, उनके लिए वेबसाइट पर आप जाकर अटेम्ट कर सकते हैं, साथ ही जो बच्चे सी सीजेल टायर टू के लिए प्रेपरेशन कर रहे हैं, तो उनके लिए भी टेस सीरीज अवैलेबल है, आप उसको जॉइन करिए, फर्स्ट मॉप टेस्ट जो है मेंस के में बेटेंगे, मेंस की तियारी करें अपनी हो, और उनके लिए मेंस की टेस सीरीज अवैलेबल है, तो आप वो जॉइन कर सकते हैं, तो चलिए हम लोग शुरुवात करते हैं सेशन की, पहले हम पिछली न्यूस रिवाइस करेंगे, पिछले दिन की, एन देन हम कानफ्लिक्ट एरियास हैं, जहां पर वार कानफ्लिक्ट चल रहा था, वहां पर लोग की जो भूख की समस्याती उसको हल करने में मदद की, वहां तक लोग को खाने पीने की पहुँच सुनिश्चित की, तो इसी इनके एफर्ट्स के लिए वर्ल्ट फूड प्रोग्राम को नोबल पीस प्राइस 2020 दिया गया, 2019 का नोबल पीस प्राइस प्राइस प्राइम मिनिस्टर ओफ एथोपिया अभी एहमत को दिया गया, और वर्ल्ट फूड प्रोग्राम जो है, ये 1961 में फाउंड हुआ था, इसके हेड़क्वाटर कहां पर हैं, जल्दी से कमेंट करके बत दिजए, कल बताया था मैंने आपको, कहा हैं इसके हेड़क्वाटर, इसके हेड़क्वाटटर, रू में हैं, ठीक के, Food and Agriculture Organization के हेड़क्वाटर भी रू में हैं, और व्ल्ल्ड फूड प्रोग्राम के भी रू में हैं, और इसके हेड़ कौन है, डेविड वीजली, डेविड मार्टियर थे 18th century के and उनका 25 वर्ष की आयो में ही निधन हो गया था अपने सिख की जो भी प्रिंसिपल्स है उनको प्रटेट करने के लिए उनको पकड़ के ले गए थे कि उनके बाल काटने के लिए उनको आइस्लाम में कनवर्ट करने के लिए बाई वन अफ दे मुगल एमपरर और तब भी उन्होंने अपना सर काट लिया लेकिन अपने सर के अपने कराँ चेबाल नहीं कटने दिया और ना हिसलाम में इसलाम को गबूल के ना इसलाम में कनवर्ट हुए then next is DRDO successfully conducted flight test of rudram rudram और NGARM तो ये rudram क्या है it is air to surface ठीक है this is important कि ये air to surface जो है anti-radiation missile है air to surface anti-radiation missile है या फिर new generation anti-radiation missile भी कह सकते है तो ये DRDO develop कर रहा है और इसमें जो produce करेगा rudram को वो भारत dynamics limited और भारत electronics limited मिलकर बनाएंगे next is world mental health day जो हर वर्ष 10 October को मनाया जाता है और इसमें जो theme थी इस बार थी mental health for all, greater investment and greater access next is goa first हर घर जल state in India तो goa पहला हर घर जल state बना है क्योंकि उसने जितने भी rural household से सबको 100% functional household tap connections प्रोवाइड करें है इसलिए जो है यहाँ पर goa first हर घर जल state बना है जो जल जीवन mission है जो इस से related है जल जीवन mission तक यह इसका aim है नेक्स्ट इस चाइना अनॉंसे इस जॉइनिग टू COVAX initiative तो COVAX initiative जो World Health Organization का initiative है तो WHO का यह initiative है कि जितने भी COVID-19 की vaccines है उनको 2021 तक at least 2 billion doses जो है supply की जाए और चाइना ने यह initiative जोइन किया है by signing the Gavi Gavi क्या है global alliance global vaccine alliance है यह Gavi तो इस Gavi को उनोंने sign करके इस initiative को join किया COVAX initiative को जो यह Gavi है global vaccine alliance यह 2000 में create किया गया था और इसके जो founder थे वो Bill and Melinda Gates foundation थे next important है bimonthly monetary policy announced by RBI RBI ने bimonthly monetary policy announced की और इसमें जो repo rate है repo rate है उसको change नहीं किया उसको 4% ही रहने दिया and जो reverse repo rate है इसको भी change नहीं किया 3.35% जो पहले था वही रहने दिया क्योंकि उनोंने कहा कि इससे जादा इसको increase नहीं किया जा सकता है and साथ उनोंने यह भी कहा कि जो RTGSA payment system है real time gross settlement system यह December से 24-7 available रहेगा तो यह सब announcement हुए थे next is Mexican ozone layer profit Mario Molina passed away तो Mario Molina जिनको Nobel Prize in Chemistry भी मिला था क्योंकि उनोंने यह पता किया था कि chlorofluorocarbon की वज़े से कैसे ozone layer को threat पहुँच रहा है इसलिए उनको ozone layer का profit भी कहते थे and वो पहले Mexican थे जिनको Nobel Prize for Chemistry मिला था इसलिए यह news में थे तो इस बार का जिन Nobel Prize in Chemistry है वो किसको मिला है जल्दी से comment करके बताईए इस बार का Nobel Prize in Chemistry किसको मिला है 2020 का Emmanuel Charpentier and Jennifer A. डोड़ना को मिला है for the method of genome editing which is CRISPR कास नहीं कल मैंने detail में discuss किया था इसके बारे में Cochin Shipyard Bags Green Certification Cochin Shipyard पहला ऐसा green company बना है in the shipping sector जिसको green को silver rating certificate मिला है और यह जो green certificate मिलता है इसके लिए बहुत सारे parameters होते हैं जैसे energy efficiency, water conservation, renewable energy बहुत सारे parameters होते हैं जिनमें से energy efficiency को सबसे दादर रेटेज मिलता है Cochin Shipyard जो है यह एक public sector enterprise है जो ministry of shipping के अंतरगत आती है और यह largest ship building और maintenance facility है इंडिया की Next is human ATM launched by Fino payment banks तो Fino payment bank ने अपना human ATM launch किया है जिसमें staff available होगा आधार enabled payment system होगा और Fino के micro ATM लगेंगे जहाँ पर जो customers हैं उनको banking services 24-7 available रहेगी तो यह payment banks क्या होते हैं payment banks की बारे में मैंने कुछ features बताये थे कल आपको कि किसी एक particular customer से एक लाग से जादर deposit accept नहीं कर सकते हैं यह सरफ saving और current account खुल सकते हैं और ATM और debit card issue कर सकते हैं credit card issue नहीं कर सकते हैं नहीं loan provide कर सकते हैं तो कुछ payments bank जैसे फीनो payment है एरिटल payment bank है पेटियम payment bank है इंडिया post payment bank है आदेत्य बिल्ला payment bank है और जियो payment bank है तो यह कुछ payment banks के नाम है next is national postal week जो है यह 9th से लेकर 15th October तक मनाया जाता है 9th से इसले start होता है क्योंकि 9th October को जैसे हमने पढ़ा था world post day मनाया जाता है टीक है world post day कब मनाया जाता है 9th October को मनाया जाता है वहीं से यह celebration से वो start होती है then 10th October को banking day मनाया जाता है इंडिया में 12th October को PLI Day मनाया जाता है 13th को Fidelity Day मनाया जाता है 14th को Business Development Day and 15th October को Mails Day मनाया जाता है तो ये सारे जो है 9 से लेके 15th October तक Days मनाया जाते है तो ये सारे जो भी हमने डिसकस किये ये previous day की news थी इसको आप जाकर website पर सकते हैं PDF डाउनलोड कर सकते हैं चाहें तो आप previous day का वीडियो भी देख सकते हैं for detailed discussion आगे चलते हैं माज की news देखते हैं Very important, PM Modi launched Physical Distribution of Property Cards अंदर स्वामित्व स्कीम तो ये जो स्वामित्व स्कीम है इसमें government ने लांच किया है Physical Distribution of Property Cards और इसकी वज़े से क्या होगा जितने भी गाउं में रहने वाले लोग है villagers हैं वो अपने जो भी उनका financial asset है वो उसके owner है उनको उसका property card मिलेगा जिसके basis पर वो financial institution से loan ले सकते हैं या फिर कोई भी financial sector की कोई भी services है उसको वो avail कर सकते हैं स्वामित्व स्कीम की हम बात करें तो ये एक central sector scheme है जो कि ministry of panchayati राज के अंतरगत हैं तो देखो आपके लिए दो-तीन points बहुत important है क्योंकि PCS जैसे exams में scheme के जो है वो statement form में आता है या फिर UPSC के जो exam है उसमे scheme से direct questions कम आते हैं statement form से ज़्यादा आते हैं तो आपके लिए हर statement important है and it was launched on 24 April 2020 on the national panchayati राज डे by Prime Minister Narendra Modi तो Prime Minister Narendra Modi ने इसको 24 April 2020 याने की जब national panchayati राज डे था इस वर्ष का तब ये scheme को launch किया गया था इसका objective क्या है उदेश्य क्या है कि ग्रामीन छेत्रों में लोगों को record of rights देने के लिए संपत्ती कार्ड जारी करना जितने भी villagers हैं rural areas में उनको record of rights मिले और उनको property card issue किया जाए the scheme will be implemented in phased manner इसको चरणबत तरीके से चलाय जाएगा from 2020 to 2024 तो this is also important क्योंकि देखा गया है कि ये जो implementation का जो time होता है इससे भी question बन जाता कि कोई scheme कब तक चलेगी इसमें उत्तर प्रदेश हर्याना, महराष्ट, मद्या प्रदेश, उत्राखंड और करनाटिका के कुछ villages हैं जिनको जहां पे scheme को implement किया जा रहा है on the pilot basis और ये 2020 से 2021 तक के लिए phase चलेगा और इसी के चलते MOU sign किया गया है in states के साथ with the survey of India for drone survey and implementation of the scheme अच्छा ये जो property card है इनको अलग-अलग states में अलग-अलग नाम से जाना जाता है जैसे हर्याना में इसको title deed कहते हैं करनाटिका में इसको rural property ownership records कहते हैं या फिर R.P.O.R and अधिकार अभिलेक कहते हैं in Madhya Pradesh and then सनत कहा जाता है in Maharashtra स्वामित्व अभिलेक कहा जाता है उत्तराखन में and घरवानी कहा जाता है उत्तर प्रदेश में तो ये जो नाम है ये other names ये आपको पता होने चाहिए हो सकता है कि आपको matching दे दी जाए और पूझा जाए कि इनमें से कौन सा correctly match नहीं है ठीक है और vice versa question है आपके लिए स्वामित्व स्कीम has been launched by Dash स्वामित्य योजना Dash द्वारा शुरू की गई है Ministry of Panchayati Raj Ministry of Rural Development Ministry of Tribal Affairs and Ministry of Parliament Affairs तो जल्दी से comment करके बताएए क्या हो इसका correct answer स्वामित्य स्कीम किसके द्वारा लांच की गई so the correct answer is option है that is Ministry of Panchayati Raj next is international day of the girl child ये हर वर्च 11 October को मनाया जाता है ताकि जो लड़किया है उनके अधिकारों को कुमांड़ता दी जा उनके rights को recognize किया जा सके the day aims to highlight and address the needs and challenges faced by girls worldwide तो ये जो दिवस है ये पूरे wish में लड़किया क्या challenges face करती है क्या उनकी जरुते उनको क्या address करने के लिए किया जाना चाहि उस पर highlight करता है और साथी girls empowerment को promote करने के लिए भी focus करता है 2011 में UN General Assembly ने एक resolution adopt किया कि 11 October को International Day of the Girl Child मनाया जाएगा last year's की theme थी girl force unscripted and unstoppable and 2020 के लिए जोसकी theme है वो है my voice are equal future और अगर हम data की बात करें इस related तो हर 4 लड़कियों में से जो एक लड़की है in the age group of 15 to 19 years ना ही वो employed है ना ही वो educated है और ना ही उसको किसी तरह की कोई training provide की गई है और ये comparison है के ऐसा होता है same age group है 15 to 19 years में हर 10 में से एक लड़की की ये हालत है लेकिन लड़कियों के अगर हम देखे ratio तो हर 4 में से एक लड़की की ये हालत है कि ना वो employed है ना educated है और ना किसी तरह किसको training दी गई है तो यहाँ पे हम वो देख सकते हैं कि एक skill gap है एक education से related gap है तो यहाँ पे एक inequality नजर आती है more than 60% of countries discriminate against daughters try to inherit the property in either law or practice तो 60 प्रतिशत से भी जादा जो countries है वो अभी भी जो daughters का अधिकार है जो लड़कियों का अधिकार है भूमी पे जो भी land assets है या non land assets है उन पे discriminate करते हैं जो sustainable development goal है 5 it promotes gender equality gender empowerment girls empowerment को यह promote करता है gender equality को promote करता है यानि की link समानता से यह जुड़ा है question देख लेते हैं international day of the girl child is observed on antarashrebali का दिवस कब बनाया जाता है 14 October 13 September 11 October and 13 July guys comment करते रहें correct answer इसका correct answer होगा option C that is 11 October next news है birth anniversary of Jay Prakash Narayan and Naraji Deshmukh was celebrated on 11th October Jay Prakash Narayan के हम बात करें इनको hero of quit India moment भी कहा जाता था भारत छोड़ो अंदोलन के नायक के रूप में जाना जाता था तो quit India moment कभ हुआ था जदी से बताईये यह हुआ था 1942 में 8 August 1942 से यह start हुआ था Jay Prakash Narayan को JP या फिर लोग नायक के नाम से भी जाना जाता था और उन्होंने कुछ major role पर एक किये थे कुछ movements में जैसे quit India movement सर्वोधय movement और JP movement अगेंस इंद्रगाधी government तो उन्होंने काफी famous role play किया था पहले तो उन्होंने state government के खिलाफ स्टार्ट किया था JP movement लेकिन वो बढ़ते बढ़ते हुआ नाशनल लेवल पे चला गया in 1965 he received रमन मैगसे अवर्ड तो 1965 में उनको रमन मैगसे अवर्ड मिला और मर्नो परांत उनको भारत रत्म से सम्मान किया गया 1999 में रामब्रिक्ष बेनी पूरी ने उनकी बायोग्राफी लिखी है जिसका टाइटल है जै प्रकाश तो ये जेपी है जै प्रकाश नारायन है बात करें हम नाराजी देशमुक की तो वो शोशल रिफॉर्मर और पलिटीशन थी उनका जो नाम था वो चांदी कादास अमरिता राव देशमुक था और उन्होंने भारतिय जन्संके प्रेज़िडेंट की रूप में भी कारेभार समाला था उनको पद्म विफूशन से 19 nap में सम्मानित किया गया और लास्ट येर उनको भारत रत्म से सम्मानित किया गया मर्नो परांथ तो 2019 में भारत रत्म किस-किस को मिला था? एक तो नाना जी देशमुख को मिला था, एक भुपेन हजारीका को मिला था and प्रणब मुखर जी जो फॉर्मर प्रेजिडेंट थे इंडिया के प्रणब मुखर जी उनको दिया गया question आपके लिए who is known as लोग नायक, लोग नायक के रूप में किसे जाना जाता है? बाल गंगाधर तिलक, ईश्वर चंदर विद्या सागर, जैप्रकाश नारायन और श्री कृष्णा सिंग तो क्या होग उसका correct answer? The correct answer is option C, that is जैप्रकाश नारायन. Next is PM Modi released commemorative coin of Rs. 100 in honor of Vijay Raji Sindhya. तो Vijay Raji Sindhya की 100th birth anniversary पे उन्होंने 100 उपे का coin जो है वो release किया and Vijay Raji Sindhya की हम बात करें तो उनका जन्म 12 October 1919 में हुआ and उनको राजमाता ओफ ग्वालियर के नाम से जाना जाता था. She was one of the founder members of BJP तो जो BJP के founder members थे संस्थापक सदर्सियों में से वो एक थी और साथ बार वो लोगसभा की member बनी और दो बार राजी सभा की member बनी यह आप देख सकते हैं यह Vijay Raji Sindhya है. Question है आपके लिए a commemorative coin of Rs.100 was released by Prime Minister in honor of Daesh on our 100th birth anniversary. Pradhan Mantri द्वारा निमिन में से किसकी सौवी जैन्ती पर सौरुपे का स्मर्णी है सिक्का जारी किया गया है. Madhav Rao Jeeva Ji Rao Sindhya, Vijay Raji Sindhya, Kadaar Ji Rao Sindhya and Jayaji Rao Sindhya. So what will be the correct answer for this? Guys comment करते रहें correct answer, कोई भी doubt है comment box में mention करिए. Video को like करते रहें, share करते रहें, try to add more and more people to the session. So उसका correct answer होगा option B that is Vijay Raji Sindhya. Next is Rafael Nadal won his 13th French Open Men Singles title by beating Novak Djokovic. तो Novak Djokovic को हराकर Nafail Nadal ने अपना तेहरवा French Open खिताब जीता है. और अब उनका जो Grand Slam title है, वो Roger Federer के बराबर हो गया है. He is the first player to reach a century of single wins in French Open, where French Open में एकल जीत के शतक तक पहुँचने वाले पहले खिलाडी है. राफेल नडाल को King of Clay भी कहा जाता है, French Open की हम बात करीं, तो ये Grand Slam tennis tournament है, जो Outdoor Clay Coats में खेला जाता है. तो Grand Slam में चार tournament होते हैं और French Open उनमें से एक है, एक US Open है, एक Wimbledon है और एक Australian Open है. The venue of this tournament is at Stade Roland Garris Stadium in Paris. Who is the winner of Minsk singles title of French Open 2020? French Open 2020 के पुरुशों के एकल खिताब के विजेता कौन है? राफेल नडाल, नोवक जोकोविच, रोजर फेडरर और एंडी मूरे. So, क्या हो उसका correct answer? जल्दी से comment करके बता दीजे मुझे. बहुत easy question है. So, क्या होगा उसका correct answer? The correct answer will be option A, that is Rafael Nadal. Next is, first Polish player Ega Switek won French Open by beating Sophia Kennan. So, Sophia Kennan को हरा कर Ega Switek, जो है, first Polish player बनी है, जिन्होंने Grand Slam title जीता है in the Women's Singles Final of French Open. The 19-year-old Ega Switek will move to 17th position in the World Ranking after this. Win तो उनका 17 स्थान हो जाएगा, और वो 19 वर्ष की हैं, और उन्होंने इस जीत के साथ 19,00,00,00 का जो है, डॉलर जो है, जो है, cash price जीता है. तो यहाँ पर हम winners देख लेते हैं French Open के Men's Singles में Raphael Nadal ने जीता है, Novak Djokovic को हरा कर, Women's Singles में Ega Switek ने जीता है, Sophia Kennan को हरा कर, Men's Double में Kevin Kravitz and Andries Meas हैं, जिन्होंने Marty Pavick और Bruno Sors को हराया है, और Women's Doubles में Timia Bobos and Christina Miladinovic ने जीता है यह, और यह उन्होंने runner-up कौन रहा है, Alexa Gorocchi and Desiree Krausik, तो इनको जो है, यह runner-up रही हैं, तो यह जो है French Open, French Open 2020 के जो है, यह winners हैं, ठीके न, in different categories, आगे चलते हैं, next is question for you, Ega Switek won French Open Women Singles Title 2020 by Defeating Dash, Ega Switek ने Dash को हरा कर, 2020 में French Open महिला एकल किताब जीता है, Alexa Gorocchi, Sophia Kennan, Simona Halep and Justine Hennan, So, क्या होगा इसके correct answer, जल्दी से बताईए, what will be the correct answer for this, the correct answer for this is option B, that is Sophia Kennan, next is India's all 8 beaches get international blue flag certification in a single attempt, कुछ दिन पहले हमने यह discuss किया था September में, कि इंडिया के 8 जो beaches हैं, वो blue flag certification के लिए recommend किये गए हैं, और अब जो है, यह final decision आ गया है, कि इन साभी beaches को यह जो 8 recommend किये गए थी, पहले attempt में, इन सभी को blue flag certification मिल गया है, तो इसमें blue flag certification वाले beaches कौन कौन से हैं, यह important है अब आपके लिए, शिवराजपूर बीच इन गुजरात, गोगला बीच इन दियू, कसर कोड एंड पदु वीदरी इन करनाटिका, कपड इन केरेला, रशी कोंडा इन आंधर प्रदेश, गोल्डन बीच इन ओडिसा, रादा नगर वीजीन अंडेमान निकोबार आइलेंड, और blue flag certification को qualify करने के लिए, आपको environmental, educational, safety और accessibility criteria जो है, वो आपको meet करने होते हैं और maintain करने होते हैं, blue flag जो है, एक international equal label है, जो beaches को दिया जाता है, marinas और sustainable voting tourism operators को दिया जाता है, और certification को कौन देता है, हमने पहले भी डिसकस किया था, foundation for environmental education, FEE द्वारा ये दिया जाता है, और जो भी beaches हैं, जो blue flag beaches होते हैं, उनको world का सबसे cleanest beaches माना जाता है, Question है, recently which of the following beach of India got blue flag certification, हाल ही में भारत के निमेल लिखित में से किस समुद्र तड को blue flag पर्मान पत्र मिला है, golden beach, gogla beach, radhanagar beach and all of the above, जल्दी से comment करके बताएए, क्या होगा इसका correct answer, The correct answer will be option D, that is all of the above. Next is International Day for Disaster Risk Reduction, ये 13th October को मनाया जाता है, and this was started, the day started in 1989 by the United Nations General Assembly to promote a global culture of risk awareness and disaster reduction. जो ये दिन मनाया जाता है, it aims to celebrate for raising awareness and how people around the world are reducing their exposure to disasters. This year's International Day for Disaster Risk Reduction is all about governance. आपता जोखिम न्यूनी करण के लिए इस वर्ष का अंतराश्ट्रे दिवर्ष शाशन के बारे में हैं, कि अगर एक good disaster risk governance होगा, तो वो lives को बचा सकता है, disaster affected लोगों को जो है बचा सकता है, and उन जो भी economic losses हैं उसको कम से कम कर सकता है. And disaster risk reduction needs a clear vision, plan and competent empowered institutions acting on scientific evidence for the public good. Strategy for disaster risk reduction must be multi-sectoral linking policies in areas such as land use, building codes, public health, education, agriculture, environmental protection, energy, water resources, poverty reduction and climate change, adaptation, देखें, disaster risk reduction, simple सी बात है, जो भी disasters होते हैं, उन में कैसे हम risk को कम से कम कर सकते हैं, तो अगर हम अपनी जो policies हैं, उनको हम land के हिसाब से उनको देखें, उनको link करें, land use के हिसाब से, building codes को इस तरह से बनाया जाए, कि कोई भी disaster है, तो वो जहेल सकी, जैसे earthquake proofs building होनी चाहिए, then public health को ध्यान में रखते हुए, कि अगर कोई भी in case, emergency आती है, या फिर कुई सी तरह का disaster आता है, जैसे, कोई epidemic है, तो epidemic भी एक तरह का disaster है, ठीक है, तो इस तरह के लिए public health को ध्यान में रखते हुए, पॉलिसीज को लिंक किया जाना चाहिए, education, agriculture, मतलब हर sector से जो है, जो भी policies है, उनको लिंक किया जाना चाहिए, सब चीज को ध्यान में रखते हुए, एक comprehensive policy बनाने की, जरुत है comprehensive strategy की अवशिकता है, Sendae framework for disaster risk reduction 2015 से 30, So, ये जो Sendae framework है, ये adopt किया गया था at the 3rd United Nations World Conference on Disaster Risk Reduction in 2015, और ये पहला सा major agreement था, post-2015 Development Agenda, which provides the member states with concrete actions to protect development gains from the risk of disaster, तो कैसे कि हम जो disaster की risk को कम करके, कैसे हम development करके, कैसे हम फाइदा उठा सकते हैं, उससे रिलेटर ये Sendae framework है, Question देख लेते हैं, International Day for Disaster Risk Reduction is celebrated on, आपदा जोखिम न्यूनी करण के लिए अंतराश्य दिवस कब मनाया जाता है, 13 October, 23 October, 8 October and 12 October, तो जल्दी से कमेंट करके बताईए, क्या होगा इसका correct answer, So the correct answer for this will be option है, that is 13 October, Moving forward, next is Forest Department of Tamil Nadu, rescued an olive ridley turtle in Ramannathpuram, तो Ramannathpuram में, Tamil Nadu के वन में भागने, olive ridley कच्वे को बचाया, which was caught in a fishing net, इफ जाल में फस किया था, मशली पकडने के, The nesting season for olive ridley turtles usually starts by December, तो जो ये olive ridley कच्वे हैं, इनका जो घूसले का जो मौसम आता है, वो December में start होता है, और इसी समय में जो है, काफी जो olive ridley turtles हैं, वो beaches पे देखे जाते हैं, especially रशी कुल्या बीच के आसपास, जो की ओडिसा में है, olive ridley turtle का IUCN status vulnerable है, ये आपके लिए important है, sites में इसका, जो लिखा हुआ है, इसको mention किया हुआ है, और पेटेक्स 1 में किया हुआ है, इंडियन wildlife protection act के अंतरगर भी इसको protection मिला हुआ है, schedule 1 में ये listed है, schedule 1 में जो भी जीव लिस्टेड होते हैं, wildlife protection act के, तो उनको एक तरह का protection दिया जाता है, then these are found, कहाँ पाए जाते हैं ये, these are found in warm waters of Pacific, Atlantic and Indian ocean, तो कभी आपको option में दे सकते हैं कि, बताईए कि इन में से कहाँ पर ओलिव रिड़े टर्टल नहीं पाए जाते हैं, तो Pacific Atlantic और इंडियन ओशन में ये पाए जाते हैं, and Odisha is the only state in India that sees mass nesting of ओलिव रिड़े टर्टल्स, तो Odisha जो है वो एकलॉता ऐसा जो है राज्य है भारत में, जहाँ पर mass nesting देखी जाती है ओलिव रिड़े टर्टल्स यहाँ पर देख सकते हैं फूटो में ये ओलिव रिड़े टर्टल्स हैं, इनको खत्रा दो तीन चीजों से है कि इनको पोचिंग की जाती है इनकी meat, shell, leather और egg के लिए एक तो ये इनके लिए खत्रा है, दूसरा जब मशली पकड़ने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे वो troll nets या फिर gill nets का प्रियोग करते हैं जिसमें वो कई बारी फस जाते हैं और रून की मिर्टिव हो जाती है, चिक है, चलिए आगे चलते हैं, let's see a question, तो क्या होगा इसका correct answer, जिल्दी से comment करके बता दीजे, अभी बताया थे मैंने, इसका correct answer होगा option है, that is vulnerable, next is butterflies and moss shift higher up in the Himalayas due to climate change, तो देखिए climate change की वज़े से कुछ समय पहले हमने पहले थे कुछ ताइम पहले कि जो vegetation है, वो उपर की तरफ shift हो रहा है, ठीक है, अभी उपर की तरफ shift होने का क्या reason है, यह मैंने आपको पहले बताया था, कि जैसे कोई माली जे particular vegetation इस A height पर मिलता है, mountain, यह mountain है और इस mountain की A height पर ये particular vegetation पाया जाता है, और यहाँ पे जो temperature है, वो माली जे T1 है, ठीक है, अब global warming, climate change की कारण यहाँ पे temperature बढ़ गया, लेकिन यहाँ पे जो vegetation है, उसको survive करने के लिए वही temperature चाहिए होगा, तो यह vegetation उपर कोई दूसरी height B पर shift हो जाएगा, ठीक है, जहाँ पर वो T1 temperature उसको मिल रहा हो, ठीक है, तो इसी तरह से क्या होता है, जब vegetation shift होगा, किसी का habitat shift होगा, तो वहाँ की जो species है, वो भी shift करेंगे, तो वही study में पाया गया है, कि जो butterflies और जो moth है, वो हेमालियास के जो है, और उची उचाई पर जो है, वो shift हो गया है, वो क्यो shift हो गया है, क्योंकि temperature बढ़ गया था, जहाँ पे वो originally survive कर रहे हैं थे, वहाँ पर survive करने के लिए उनक के लिए adaptable temperature है, वहाँ पे वो shift हो गया है, और यही इसका reason भी है, the Himalayas are home to more than 35% butterflies and moth species found in India, तो भारत में 35% जो butterflies and moth species पाय जाते हैं, तो वो सबसे जादा कहां पाय जाते हैं, हिमालियास में पाय जाते हैं, और यह जो study है, यह Zoological Survey of India के दुआरा कंड़ की गई, और इसकी funding Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने की है, इस data के according, 7 species जो है, वो उन्होंने higher altitude पे वो shift कर गए हैं, जो कि 2000 मीटर से भी जादा उचाई पर है, the butterflies are very sensitive species to climate change, तो butterflies बहुत जादा sensitive होती हैं, climate change के लिए, इसलिए वो जादा अपने survival के लिए, जादा survival नहीं कर सेपनी extreme temperature, तो वो shift कर गए, इस study has also identified 80 new species of butterflies and moths, तो इसमें 80 new species भी identify किये गए हैं, butterflies और moths के, और दो hot spots जो हैं आपर species के, रूप में अगर हम देखें, तो दो richness, species richness hot spots identify किये गए हैं, hot spots, तो these are West Bengals, Darjeeling Hills and Kumau, Utrakhan, ठीक है, ये दोनों जो हैं, ये दो पुरजाती की संब्रदी के आकर्शन के केंद्र है, the study has also found that 211 species of butterfly in western Himalayas and 354 in eastern Himalayas, तो study में पाया गया कि, 211 butterfly की species western Himalayas में हैं, और 354 eastern Himalayas में हैं, तो ये जो हैं, लेपीडो पटेरा कहा जाता हैं इनको, जो मौल्स बटरफ्लाइज होते हैं, लेपीडो पटेरा, जो ही सेकिंड लाज़ेस्ट ओर हैं in the class, in sector, next is reason for the altitudinal shift of Lepidopatera, क्यों shift कर रहे हैं, सबसे पहले, scarcity of water, पानी की कमी की कारण, दूसरा, human habitations का बढ़ना, मानुबस्ती का बढ़ना, और तीसरा, altitudinal shift in vegetation, जो मैंने कुछते पहरा आपको समझाया, कि जो उनका vegetation है, जो habitat है, जो ही shift हो जाएगा, तो वो भी automatically shift होने लगेंगे, चले question देख लेते हैं, what are the reasons for the altitudinal shift of the Lepidopatera, तो कभी-कभी environment and ecology से इस तरह से question पूछ ले जाते हैं, reasons based, जैसे अभी जो PCS का exam होया था, UPPCS का वहाँ पे उन्होंने पूछा था कि इसमें से कौन सा impact होगा climate change का, ठीक, और उसमें से आपको melting of glaciers, rise in sea level, temperature इस तर से कुछ-कुछ statement दिये हुए थे, Lepidopatera की altitudinal shift के क्या कारण है, starcity of water due to receding, ice caps and glaciers, increasing human habitation, altitudinal shift in vegetation and all of the above, so क्या होगा इसका correct answer, guys comment करते हैं, correct answer, the correct answer is option D, that is all of the above, next है 18 year old girl, चैतन्य वेंकर्टेश्वरन becomes British High Commissioner for a day, राष्ट्रे राजदानी की 18 वर्षी लड़की चैतन्य वेंकर्टेश्वरन एक दिन के लिए British उचायुक्त बन गई है, और ये जो हर साल एक competition organized किया जाता है, for the women age between 18 to 23 years, ताकि वो एक senior most diplomat की तरह वो serve करे in British High Commissioner, ये जो competition है, ये हर साल जो है organized किया जाता है, to celebrate the International Day of the Girl Child, जो की 11 October को मनाया जाता है, She got this unique opportunity under the missions initiative aimed at empowering and highlighting the challenges faced by women across the world, तो दुनिया भर में महिलाओं के सामने आने वाली चुनोतियों को जागर करने और उन्हें सशक्त बनाने की उदेश्य से, मिशिन की पहल के तहद उन्हें ये अनूठा अफसर मिला है, Current British High Commissioner कौन है इंडिया के? वो है Sir Philip Robert Barton Who is the Current British High Commissioner to India? भारत में वर्तमार ब्रिटिश उचाय कौन है? Sir Richard Stagg, Sir Dominic Eskit, John Freeman and Sir Philip Robert Barton So क्या होग इसके correct answer? जल्दी से बता दीजे The correct answer will be option D, that is Sir Philip Robert Barton Next is, In the Fleet Award Function 2020 जो most coveted trophies है, best ship की है वो किस-kिस को दी गई है? INS Sayadri को दी गई है Among the Capital Ships and INS Kora को दी गई है Among the Corvets ठीक है, तो ये दो important हैं आपके लिए INS Kora and INS Sayadri इनको best ship की trophy मिली है And this function was organized to mark the successful culmination of operation cycle of the Eastern Fleet of the Indian Navy at Vishakhapatna Vishakhapatna में भारत्य नौसेना के पूर्वी बेडे के परिचालन चक्र की सफल परिनीती को चिनहित करने के लिए FAF 2020 का आजन किया गया था इसमें total 16 trophies award की गल for the recognition of excellence in various operational verticals इसके अलावा जो अरावत है और जो गिलतन है इन दोनों को best spirited ship award जो है वो दिया गया है इंडिया नेवी के हम बात करें तो यह naval branch है इंडिया नांग forces की 24th इंडिया नेवी chief current नेवी chief कौन है करंबी सिंग है and the chief of the naval staff is the commander the highest ranking officer in the इंडिया नेवी तो chief of naval staff जो होते हैं वो highest ranking officer होते हैं इंडिया नेवी में next is who among the falling has won the best ship award in the capital ships category at fleet award 2020 so fleet award function 2020 में capital ships श्रेश्ट जहाज पुरसकार किसने जीता है एरावत, किलतन, सयादरी and कोरा so उसका correct answer क्या होगा the correct answer will be option C that is INS सयादरी so friends हमने यहाँ पर जो भी daily current affairs है उसे related questions है वो सभी cover कर लिए है तो इसी तरह साथ हमारे साथ जुड़े रहे अपना त्यारी बढ़िया से करते रहे all the best thank you so much